जैन friend job search YouTube channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑल Cantonment Board रिक्रूटमेंट के बारे में। भर्ती जो आपकी ऑल Cantonment Board में आउट की गई थी, जिसमें पुणे, अजमेर, आगरा, सभी आपकी जो शाहजहांपुर, झांसी, जबलपुर, रामगढ़, किरकी, इलाहाबाद, अभी अभी जो प्रेजेंट में पुणे में एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई हो रहे थे। बहुत सारी और भी सभी Cantonment Board में जम्मू कश्मीर है, चाहे आपका औरंगाबाद है, चाहे आपका इलाहाबाद है, चाहे आपका इसके बाद में अहमदाबाद है, इनमें सभी में आपकी रिक्रूटमेंट आउट की गई थी। नसीराबाद, अजमेर, दिल्ली, सभी में आपकी जो भी Cantonment Board थे उनमें रिक्रूटमेंट आपकी आउट की गई थी। एप्लीकेशन फॉर्म भी अप्लाई हो बहुत सारे Cantonment Board में आपकी रिक्रूटमेंट कंप्लीट भी कर ली गई थी। Joining लिस्ट की जारी लिस्ट भी जारी कर दी गई थी। कहीं पे आपके एडमिट कार्ड जारी हो गए थे, कहीं पे आपके स्किल टेस्ट के एडमिट कार्ड बाकी थे, आपकी स्किल टेस्ट बाकी थे, बाकी एग्ज़ाम हो चुका था। उन सभी वैकेंसीज पर एक बहुत बड़ी आफत आके गिर चुकी है। उन कैंडिडेट के लिए बहुत ही बुरी खबर है जिन्होंने भी अपने एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई किया था, जिसमें भारी भरकम आपसे पैसा लिया गया था। छः सौ रुपये, हज़ार रुपये, बारह सौ रुपये तक आपके एक कैंडिडेट के लिए एक फॉर्म से आपके लिए गए थे कि इस, इस आशा में कैंडिडेट ने फॉर्म भरे थे कि सभी के एडमिट कार्ड आएंगे, एग्ज़ाम देने का मौका मिलेगा और अच्छी परमानेंट जॉब मिलेगी। तो आप उन कैंडिडेट के लिए बुरी खबर है। कुछ दिन तक ये आपकी वैकेंसीज आपकी होल्ड रहने वाली हैं। ये कंप्लीट नोटिस का जारी कर दिया गया है, कंप्लीट इसके जानकारी दे दी गई है कि ये वैकेंसीज आपकी जो भी है ये कुछ दिन तक होल्ड रहने वाली हैं। अब इनकी कंप्लीट जानकारी इसमें लेने वाले हैं कि ये वैकेंसीज कैंसिल भी हो सकती हैं या एप्लीकेशन पर रोक लगाने का क्या महत्वपूर्ण कारण है ये, और फाइनल सिलेक्शन जो भी कैंडिडेट हैं जिनका Joining क्या अभी तक नहीं होगा, क्या Joining भी लिस्ट जारी हो चुकी थी उनका भी Joining नहीं होगा, ये कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में लेने वाले हैं, तो वीडियो को कंप्लीट देखें। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं आपकी एक वेबसाइट आपको दिखाई दे रही है, डायरेक्टर जनरल जो डिफेंस स्टेट्स, ये आपकी government of India ministry of defence की आपकी एक डायरेक्टरेट है जो कि एक आपका मिनिस्ट्री है जिसमें आपकी वैकेंसीज आपकी आउट की गई थी। ये कंप्लीट आपकी जो Cantonment Board होते हैं एक स्वायत्त संस्था होती है, जैसे एक आपका नगर निगम होता है, नगर निगम की जो भी कर्मचारी की तनख्वाह और जो कंप्लीट आपकी उसके जो भी टैक्स हैं उन पे डिपेंड करती है। उसी प्रकार ये भी आपकी जो Cantonment Board की जो वैकेंसीज होती हैं जिनमें भी आपकी तनख्वाह दी जाती है वो आपकी कंप्लीट किस पे डिपेंड करती है, वहाँ के टैक्सेस पे, जो भी वहाँ की जनता जो रहती है उनसे जो भी आपका रेवेन्यू लिया जाता है, टैक्स लिए जाते हैं, उन पे ही आपकी पेमेंट डिपेंड करती है। तो आपके जो डायरेक्टर ऑफ इस डिपार्टमेंट का जो रक्षा संपत्ति जिसका बोलते हैं उसके डिपार्टमेंट के अंडर की वैकेंसीज रहती हैं, जिसमें आपकी जो भी कंप्लीट वैकेंसीज होती हैं वहीं से आपकी अप्रूवल होती हैं। तो वहाँ से आपके पास एक लेटर जारी किया गया है जो कि सभी Cantonment Board की तरफ से भेजा गया है, सभी Cantonment Board में भेजा गया है। जो भी आपके कमेंट्स वगैरह होते हैं, जो भी जनता की राय वगैरह होती हैं, वो कंप्लीट वहाँ के डायरेक्टरेट में पहुँचती हैं। वहाँ से एक लेटर जारी हुआ है जिसमें कंप्लीट जानकारी दी गई है कि जो भी आपकी जो Cantonment Board में अभी फ़िलहाल जो आपकी स्थिति है वो बिल्कुल डाउन है, बहुत ही स्थिति ख़राब है। रेवेन्यू जो भी आपका आया है वो उससे जो भी आपकी जो स्थिति सुधारने के लिए काम में लगाया जाएगा, जिसकी वजह से आपकी जो भी वैकेंसीज हैं उन वैकेंसीज को फ़िलहाल के लिए होल्ड कर दिया गया है। और जब तक उसकी स्थिति नहीं सुधरती है, जो भी आपके Cantonment Board के जो भी स्थितियाँ मतलब आपके रोड, सड़कें, पानी व्यवस्थाएँ जो होती हैं वो कंप्लीट यदि सही प्रकार से नहीं चल पा रही हैं तो वहाँ की जनता यदि परेशान है तो आपको रेवेन्यू लेने का कोई हक नहीं होता है। वहाँ पे रेवेन्यू जो भी होता है वो उसी पे खर्चा करना होगा। जो भी वैकेंसीज हैं उन पे नहीं खर्च कर सकते। उसके जो भी है पहले स्थिति सुधारेंगे, फिर ही बाद में ही आपका जो रिक्रूटमेंट के प्रोसेस करेंगे। ये रिक्रूटमेंट के प्रोसेस आपकी कब तक हो सकती है, इसका आपको मैं जानकारी आपके जो भी न्यूज़पेपर में दी गई है उसके आधार पर मैं आपको बताने वाला हूँ। स्क्रीन पे आपको एक न्यूज़पेपर की कटिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो कि आपके 12 मार्च की ही आपका न्यूज़पेपर है। 12 मार्च 2023 का ये न्यूज़पेपर है, जिसका नाम हिंदुस्तान नाम से ये पेपर है, जिसका आगरा का पेपर में कंप्लीट जानकारी दी गई थी 12 मार्च के। यदि कैंडिडेट जाके चेक भी कर सकते हैं, जिसमें कंप्लीट आपको एक नोटिस जारी किया गया था, नुकसान से उबरने तक कैंट बोर्ड की भर्ती प्रक्रिया स्थगित। तो आप देख सकते हैं जितने भी कैंडिडेट हैं, जो भी आपको मैंने बताया अभी कि नुकसान से उबरने तक कैंट की बोर्ड की जो भी भर्ती प्रक्रिया है उसको आपको स्थगित किया गया है, न कि कैंसिल किया गया है। और ये सुधार इसी साल हो जाएगा, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। किस कारण हो जाएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। अभी मैं आपको ये नोटिस की जो दी गई जानकारी को आपको पढ़ा के दिखा देता हूँ कि इसमें क्या दिया गया है। जैसे कि मैंने आपको अभी न्यूज़पेपर की कटिंग में आपको दिखाया था, उसी को मैंने आपको जूम करके कंप्लीट आपको दिखाने के लिए आपके लिए बनाया है, जिसमें आप देख सकते हैं आगरा सहित देश भर में छावनी परिषद में होने वाली भर्ती प्रक्रिया की माली हालत सुधारने तक स्थगित किया गया है, न कि कैंसिल किया गया है। निदेशक भूमि पत्र ने जारी करके Cantonment Board के अधिकारियों को भर्ती के आदेश पर रोक लगाने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। आगरा छावनी परिषद में आगरा छावनी परिषद में भी जैसे वैकेंसीज आउट की गई थी, तेईस पदों पर ये रिक्रूटमेंट रहने वाली थी। अलग अलग आपके टीचर और बहुत सारे यार अलग अलग ट्रेड पे आपकी ये वैकेंसीज आउट की गई थी, जिनका भर्ती प्रक्रिया के लिए कंप्लीट एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए गए थे। अप्रैल में लिखित परीक्षा के साक्षात्कार भी थे। बीच में रक्षा मंत्रालय की अधिसूचना, आपके चुनाव की अधिसूचना की घोषणा की गई थी। जैसे मैंने आपको बताया था कि 15 मई तक आपकी जो भी अधिसूचना के तहत 15 मई तक दोबारा से आपको करवाना था, पूर्ण करवाना था। जो भी आपकी वैकेंसी जैसे चुनाव होने के बाद में तुरंत से आपकी वैकेंसीज का नोटिस कंप्लीट जारी कर दिया गया था कि 15 मई तक कंप्लीट आपकी रिक्रूटमेंट का आपको करण पूर्ण करवाना था। लेकिन अब जो 15 मई के जो बाद में जो भर्ती प्रक्रिया होनी थी उसको भी रोक लगा दिया गया है। आपके जो भी निदेशक थे उन्होंने समित्रा अब जो शर्मिष्ठा और मैत्रा जो जिनका नाम है, जो फिलहाल में आपके निदेशक हैं, उन्होंने अभी रोक लगा दी है, जिसमें कंप्लीट जो भी मुख्य जो छावनी का है उनका कारण खस्ता हालत बताई गई है, जिसमें कंप्लीट लिखा कि चौवन छावनी परिषद के सामने वित्तीय स्थिति बड़ी चुनौती है। चौवन छावनी परिषद जो टोटल सिक्सटी टू आपकी छावनी परिषद है, उनमें से चौवन छावनी ऐसी हैं जो कि उनके काम ने बिल्कुल वित्तीय स्थिति बहुत ही ख़राब हो चुकी है। उसमें आपके पास क्षेत्र के जो भी है आवश्यक मरम्मत, रखाव और विकास कार्य के लिए पर्याप्त धन नहीं है, इसलिए वित्तीय स्थिति को सुधारने की भर्ती प्रक्रिया स्थिति स्थगित की गई है। जो भी आपकी वित्तीय स्थिति है उसको सुधारने तक की आपकी जो भी है जो भर्ती प्रक्रिया उसको स्थगित कर दिया गया है। आपको खुद भी देखा होगा कि जो भी हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये, चार सौ रुपये आप कैंडिडेट से लिए गए हैं, वो भी आपके अब कहाँ लगने वाले हैं खुद ही सोच सकते हैं। वो पैसा भी अच्छा खासा उनके पास इकट्ठा हो चुका है और जो भी वित्तीय स्थिति में सुधारने में वो काम पैसा लगाएंगे सरकार। तो ये आपके नियम जो है वो सरकार के बहुत ही गलत हैं। पहले यदि भर्ती रिक्रूटमेंट आउट ही नहीं करना था तो वो कैंडिडेट को परेशानी नहीं होती, फिर से फालतू में पैसा उनका भी आपका होल्ड हो गया है। अब कब तक ये भर्ती होगी, कब दोबारा से ये भर्ती का नोटिस जारी किया जाएगा, कब वापस ये भर्ती स्टार्ट होंगी, इसका अभी कहना बड़ा मुश्किल है। लेकिन मैं एक बात आपको कहूँ कि दो हज़ार चौबीस के जो चुनाव आ रहे हैं, सेंटर गवर्नमेंट के जो चुनाव होने हैं, सेंटर में जो चुनाव होने हैं दो हज़ार चौबीस के, इसके देखते हुए ये भर्ती प्रक्रिया लास्ट टू लास्ट आपका अगस्त से बाद में आपकी स्टार्ट हो सकती है। इसके हंड्रेड परसेंट चांस हैं। आपकी जो दो हज़ार चौबीस के चुनाव को देखते हुए दो हज़ार आप अगस्त के बाद में ये भर्ती प्रक्रिया स्टार्ट होने के हंड्रेड परसेंट चांस है। तो टेंशन लेने की ज़्यादा कैंडिडेट को ज़रूरत नहीं है। जो भी पैसा होगा आपका, यदि कोई भर्ती कैंसिल होती है तो रिफंड होगा या आपकी भर्ती प्रक्रिया अगस्त के बाद में स्टार्ट हो जाएंगी। जो भी है कैंडिडेट को, आप काफ़ी कैंडिडेट मेरे को मैसेज भी करना स्टार्ट कर दिया था टेलीग्राम ग्रुप पर कि सर ये भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट ख़त्म कर दी गई है या आपके जो वैकेंसीज है उनको कैंसिल कर दिया गया है। अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। होल्ड हुई है वैकेंसीज, वैकेंसीज आएंगी, वो लोग लगेंगे और ये कंप्लीट स्थिति भी सुधरेगी। ये आपके नगर निगम में भी ऐसा होता रहता है। हो सकता है कभी किस बार किस टाइम में आपके रेवेन्यू जो होता है, जो भी आपका इनकम टैक्स जो लिया जाता है या जो भी रेवेन्यू आपसे लिया जाता है, किसी भी प्रकार का जो टैक्स लिया जाता है वो किसी प्रकार से आपके पास नहीं पहुंचता है या सही टाइम पे जमा नहीं हो पाता है। इसकी वजह से जो स्थिति है वो ख़राब हो जाती है। अभी तक फिलहाल Cantonment Board को कोई भी ख़त्म करने की अभी कोई भी सूचना नहीं मिली है। नए कंटोनमेंट खत्म बोर्ड हो रहे हैं, नए वैकेंसी रद्द हो रही हैं, ये सभी वैकेंसीज आपकी रहेंगी। लेकिन अब जब तक आपका होल्ड नहीं हटेगा तब तक आपकी वैकेंसीज आगे की प्रोसेस नहीं होगी, न चाहे Joining होगी, चाहे न आपके रिजल्ट आएंगे, न चाहे आप एडमिट कार्ड आएंगे, न ही कोई एग्जाम होंगी और न ही कोई न्यू रिक्रूटमेंट जो होगी उस पर आपका अब जो एप्लीकेशन फॉर्म आपका भरा जाएगा।
इसका सीधा प्रभाव आपके पुणे की रिक्रूटमेंट पे देखने को मिल रहा है, जिसका मैं आपको दिखा देता हूँ। नोटिस जारी कर दिया गया है। पुणे की रिक्रूटमेंट जो भी है उसकी भर्ती के लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके थे उनके कंप्लीट आपके जो भी है नोटिस आपके आधार पर आपको कंप्लीट जो भी एप्लीकेशन फॉर्म रोक दिए गए हैं। जैसे ही नोटिस आउट किया गया है तुरंत आपके वहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म को रोक दिया गया है। ऑनलाइन अप्लाई बंद हो चुका है, अभी आपका ऑनलाइन अप्लाई नहीं होगा जब तक आपका नेक्स्ट आदेश नहीं आता है। अभी मैं आपको वेबसाइट पर भी जाके दिखा देता हूँ। ये नोटिस आप देख सकते हैं, इसमें कंप्लीट पुणे छावनी की परिषद की तरफ से जारी किया गया है। Due to administrative reason and the instruction और revise from the competent authority for current recruitment process is hold till further order तक आपकी जो भी वैकेंसीज है उसको होल्ड कर दिया गया है। जो भी आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके थे, भरे जा रहे थे, चार अप्रैल तक भरने थे, उनको भी होल्ड कर दिया गया है। जो भी आपका पैसा है वो अभी आपका होल्ड हो चुका है। आपकी रिक्रूटमेंट जब तक आपकी आउट दोबारा से ये आपकी नहीं होगी, जब ये कंप्लीट आपकी जो एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरे जाएंगे उसके पहले आपकी ये रिक्रूटमेंट भी दिया गया है। तो जो भी कैंडिडेट है टेंशन ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। आपकी वैकेंसीज यदि रद्द भी होती हैं तो आपका पैसा दोबारा मिलेगा। अगली दूसरी वैकेंसीज के लिए फॉर्म अप्लाई करते रहें। ग्रुप सी की भी बहुत बड़ी वैकेंसीज आती जा रही हैं, उनके फॉर्म अप्लाई करते रहें। वो कोई भी वैकेंसीज अभी तक होल्ड नहीं हुई है। Cantonment Board अलग चीज़ होती है, आर्मी ग्रुप सी अलग होती है, उनके आपको मिक्स न करें। बहुत सारे कैंडिडेट इन पे लेकर वहाँ पे वैकेंसीज पे पहुँच जाते हैं कि उनके एडमिट कार्ड नहीं आएंगे या वो वैकेंसी कैंसिल हो गई। वो वैकेंसीज अलग चीज़ है और ये वैकेंसीज अलग चीज़ है। उनमें अपनी सभी कुछ आपका प्रोसेस हो रहा है, सब कुछ होगा, एग्जाम भी होगा, सब कुछ होगा और वो परमानेंट आपकी जॉब है। तो वो आप अप्लाई करते रहें, उनको देखते रहें। जो भी एप्लीकेशन फॉर्म आ रहे हैं, C R P F, B S F वगैरह के भी बहुत अच्छे फॉर्म आ रहे हैं, उनको भी ट्रेडमैन वगैरह के वो भी अप्लाई करते रहें जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है। इससे संबंधित अदर किसी कैंडिडेट की।